अगर आपने किसी बैंक में अपनी एक सेविंग अकाउंट खुलवा रखी है तो उस सेविंग अकाउंट में आपको एक डेबिट कार्ड यानी कि एक ATM कार्ड जरूर मिला होगा और उस ATM कार्ड का इस्तेमाल हम करते हैं किसी भी ATM मशीन में जाकर पैसे निकालने के लिए। लेकिन क्या आपको पता है हमारे पास जो डेबिट कार्ड होती है उस डेबिट कार्ड को हर महीने हम एक लिमिटेड नंबर ऑफ टाइम से इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे financial ट्रांजैक्शन करने के लिए हो या फिर non-financial ट्रांजैक्शन करने के लिए हो। और अगर हम अपनी जो नंबर ऑफ टाइम्स है उसे एक्सीड कर जाते हैं हर महीने तो उसके बाद बैंक हमसे अगेंस्ट एवरी ट्रांजैक्शन कुछ चार्जेस यहाँ पर वसूलती है। और आज की वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में सारी की सारी जानकारी देने वाला हूँ। आपको बताने वाला हूँ भारत की जो तीन प्रमुख बैंक है, State Bank of India, Punjab National Bank या फिर अगर हम प्राइवेट बैंक की बातें करें तो HDFC Bank, वहाँ पर जो ATM कार्ड मिलती है अगेंस्ट सेविंग अकाउंट तो उसको हम कितने नंबर ऑफ टाइम्स इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे अपने बैंक की ATM मशीन में जाकर हो या फिर दूसरे बैंक की ATM मशीन में जाकर। और उसके बाद अगर हमारी जो लिमिट है उसको अगर हम क्रॉस कर जाते हैं तो कितनी चार्जेस ये बैंक हमसे वसूलती है इसके अगेंस्ट में। तो मुझे लगता है आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हो सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki BaAtEiN में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। अब सबसे पहले बातें कर लेते हैं State Bank of India की नंबर ऑफ फ्री ट्रांजैक्शन के बारे में। यहाँ पर number of free transaction decide क्या होता है एवरेज मंथली बैलेंस जो हमारी सेविंग अकाउंट में होती है उसके बेसिस पे, चाहे वो financial हो या फिर non-financial. यहाँ पर अगर सेविंग अकाउंट में पच्चीस हज़ार रुपये से नीचे एवरेज मंथली बैलेंस है तो number of free transaction SBI की ATM में आ जाती है पाँच बार और अदर बैंक की ATM यहाँ पर भाग किया हुआ है दो प्रकार से, नॉन मेट्रो सिटीज़ और सिक्स मेट्रो सिटीज़। अब मेट्रो सिटीज़ की अगर हम बातें करें तो आ जाती है मुंबई, न्यू दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, हैदराबाद और बेंगलुरु। ये छः मेट्रो सिटीज़ है जहाँ पर जो नंबर ऑफ फ्री ट्रांजैक्शन है अगर पच्चीस हज़ार से नीचे है सेविंग अकाउंट में वो है तीन और नॉन मेट्रो सिटीज़ में यहाँ पर आ जाती है पाँच। अगर एवरेज मंथली बैलेंस पच्चीस हज़ार से एक लाख के बीच में है तो SBI की ATM में unlimited number of free transaction आ जाती है। और उसके बाद अगर हम बातें करें नॉन मेट्रो सिटीज़ की तो पाँच ही रखी गई है और सिक्स मेट्रो सिटीज़ की तीन रखी गई है। अगर सेविंग अकाउंट में एवरेज मंथली बैलेंस एक लाख या फिर एक लाख से ऊपर है तो number of free transaction unlimited है, चाहे वो किसी भी बैंक की ATM मशीन में हो, चाहे वो मेट्रो सिटीज़ में हो या फिर नॉन मेट्रो सिटीज़ में। अब उसके बाद बातें कर लेते हैं चार्जेस के बारे में। अगर SBI की ATM मशीन की जो लिमिट है नंबर ऑफ फ्री ट्रांजैक्शन की उसको अगर क्रॉस कर जाते हैं तो यहाँ पर अगर financial ट्रांजैक्शन है तो financial ट्रांजैक्शन के लिए दस रुपये प्लस जीएसटी चार्ज किया जाएगा फॉर एवरी ट्रांजैक्शन। अगर non-financial ट्रांजैक्शन जैसे कि बैलेंस इंक्वायरी हो, मिनी स्टेटमेंट निकालना हो तो उसके लिए पाँच रुपये प्लस जीएसटी चार्ज किया जाएगा। और अगर कोई भी ट्रांजैक्शन फेल हो जाती है ड्यू टू इनसफिशिएंट फंड तो उसके बाद यहाँ पर आ जाती है चार्जेस बीस रुपये प्लस जीएसटी सिर्फ SBI ATM की मशीन पर।
और अगर दूसरे बैंक की ATM मशीन का हम इस्तेमाल करते हैं जो ये फ्री ट्रांजैक्शन लिमिट है उसको क्रॉस करने के बाद, तो फॉर एवरी financial transaction बीस रुपये प्लस जीएसटी काट लिया जाएगा। फॉर non-financial transaction आठ रुपये plus GST and for insufficient fund यानी कि पैसे नहीं है और उसके बाद अगर हम ट्रांजेक्शन करते हैं तो बीस रुपये प्लस जीएसटी यहाँ पर चार्ज किया जाएगा। अब बातें कर लेते हैं पंजाब नेशनल बैंक की। State Bank of India की तरह यहाँ पर एवरेज मंथली बैलेंस के बेसिस पर free number of free transaction decide नहीं किया जाता है। यहाँ पर जो नंबर ऑफ फ्री ट्रांजेक्शन रखा गया है वो किसी भी कस्टमर के लिए PNB ATM में पाँच रखी गई है हर महीने। अदर बैंक की ATM अगर नॉन मेट्रो सिटीज है तो पाँच रखी गई है और अगर मेट्रो सिटीज है तो यहाँ पर तीन रखी गई है। और उसको अगर हम क्रॉस कर जाते हैं तो फॉर financial ट्रांजेक्शन अगर PNB ATM का हम इस्तेमाल करते हैं, अपनी ही बैंक की ATM का इस्तेमाल करते हैं तो दस रुपये प्लस जीएसटी और अगर दूसरे बैंक की ATM का इस्तेमाल करते हैं तो इक्कीस रुपये प्लस जीएसटी चार्ज किया जाएगा। And for non financial transaction दस रुपये प्लस जीएसटी और नौ रुपये प्लस जीएसटी काटा जाएगा फॉर अदर बैंक ATM. अब आ जाती है HDFC bank. HDFC bank में भी नंबर ऑफ फ्री ट्रांजेक्शन रखा गया है हर कस्टमर के लिए अपने बैंक की ATM यानी कि HDFC Bank की ATM पर पाँच और अदर बैंक की ATM नॉन मेट्रो सिटीज और पे पर रखा गया है पाँच और सिक्स मेट्रो सिटीज़ पर रखा गया है तीन। और यहाँ पर financial ट्रांजैक्शन की लिमिट अगर क्रॉस हो जाती है तो फॉर एवरी financial ट्रांजैक्शन यहाँ पर HDFC Bank की अगर हम ATM का इस्तेमाल करते हैं तो इक्कीस रुपये प्लस जीएसटी काटा जाएगा और अदर बैंक की ATM में भी इक्कीस रुपये प्लस जीएसटी काटा जाएगा। लेकिन फॉर non-financial ट्रांजैक्शन यहाँ पर HDFC Bank की ATM में साढ़े आठ रुपये और अदर बैंक की ATM में भी साढ़े आठ रुपये ही काटा जाएगा। तो देखा ना आपने, पंजाब नेशनल बैंक और HDFC Bank ने अपने हर कस्टमर्स के लिए जो number of free transaction limit रखी है वो सेम ही रखी है। लेकिन अगर हम State Bank of India की बातें करें तो State Bank of India में अगर कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो अपने सेविंग अकाउंट में एक लाख रुपए से ऊपर एवरेज मंथली बैलेंस मेंटेन करते हैं तो उनके लिए जो नंबर ऑफ फ्री ट्रांजेक्शन है वो यहाँ पर रखा गया है अनलिमिटेड। चाहे किसी भी बैंक की ATM में जाकर पैसे निकाले या फिर अपने बैंक की ATM में जाकर पैसे निकाले, उनकी जो पैसे निकालने की यहाँ पर नंबर ऑफ टाइम्स है वो अनलिमिटेड रखी गई है हर महीने। तो State Bank of India एक अलग से फैसिलिटी दे रही है अपने कस्टमर्स को नंबर ऑफ फ्री ट्रांजेक्शन को अगर हम ध्यान में रखते हैं तो। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे नई वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।